Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे बाल्यावस्था की, जिसको इंग्लिश में चाइल्डहुड कहते हैं। ठीक है, कल हमने शैशवावस्था की बात की थी और देखिए आपका B.Ed फर्स्ट ईयर हो या B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर हो, बात एक ही है। तो उसमें आपके पास पेपर है शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, ठीक है, साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन। उसमें आपको शैशवावस्था मिलेगा, बाल्यावस्था मिलेगा, किशोरावस्था मिलेगा। इन टॉपिक्स से रिलेटेड आपके B.Ed एग्जाम में जितना पूछा जाता है वो हमने एक ही क्लास में डिस्कस किया है। जैसे शैशवावस्था कल हमने पढ़ा, शैशवावस्था से रिलेटेड क्या पूछा जा सकता है, शिक्षा का स्वरूप, शैशवावस्था में, अ, मानसिक विकास किस तरीके से होता है, शारीरिक विकास बालक का किस तरीके से होता है, प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं, हमने एक ही क्लास में उसको कल डिस्कस किया। आज बाल्यावस्था को पढ़ेंगे। बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं, बाल्यावस्था में बालक का जो है कि मानसिक विकास किस तरीके से होता है, शारीरिक विकास किस तरीके से होता है, बालक की शिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए, सारा कुछ एक ही क्लास में हमने डिस्कस किया है। और I hope कि क्लास आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आप वीडियो में एंड तक बने रहते हैं, डेफिनेटली इस क्लास के बाद आपको दोबारा बाल्यावस्था पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये वो टॉपिक है जो हमने कल डिस्कस किया था, इन्फेंसी का, शैशवावस्था का। अगर आपने इसको नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा। बहुत ही इस, मेरी एक क्लास शैशवावस्था अगर आपने हमारा देख लिया तो दोबारा आपको, आप चाहे कोई भी टीचिंग एग्जाम दीजिए, शैशवावस्था पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आज हम बात कर रहे हैं बाल्यावस्था की, चाइल्डहुड की, कि इसमें बच्चा 6 से 12 साल का जो हो जाता है, फिर उसमें कौन-कौन सी क्वालिटीज़ डेवलप हो जाती हैं, बच्चा किन चीज़ों में रुचि लेने लगता है, बच्चा कितना, उसका मानसिक विकास कितना हो जाता है, चीज़ों वो कित-, चीज़ों को कितना समझने लगता है, पूरी तरीके से इसको हम समझेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे नोट्स नहीं लिए हैं तो आप हमें इस नंबर पर मैसेज करके 9628182649 नंबर नोट कर लीजिए। इस नंबर पर मैसेज करके आप हमारे नोट्स ले सकते हैं। नोट्स की फीस होती है वो आपको पे करनी होती है। अगर आप लखनऊ कानपुर से हैं तो मैसेज कीजिएगा। अगर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं या कानपुर यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं तो नोट्स आपके लिए अवेलेबल हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं, चारों पेपर के कंप्लीट नोट्स हम प्रोवाइड कराते हैं। बाल्यावस्था होती क्या है पूरा शुरुआत से समझते हैं। ठीक है, देखिए मानव विकास की दूसरी अवस्था बाल्यावस्था है, तो फिर पहली कौन सी है? पहली शैशवावस्था है। कल हमने जो पढ़ा वो पहली अवस्था है, वो शैशवावस्था है, इन्फेंसी जिसको कहते हैं। और आज जो बाल्यावस्था पढ़ रहे हैं ये बच्चे की दूसरी अवस्था है जिसको चाइल्डहुड कहते हैं, दूसरी अवस्था है जिसको बाल्यावस्था कहते हैं। ठीक है, ये जो बाल्यावस्था होती है, अब यहाँ पे आपको ये जो क्लास पढ़नी है पूरी, इसमें बच्चे को 6 से 12 साल के बच्चे को ध्यान में रख करके पढ़ना है। अगर आप बच्चे को ध्यान में नहीं रखेंगे तो गलती कर जाएंगे। जो आप B.Ed के एग्जाम में भी लिख रहे हो तो बच्चे को ध्यान में रख करके लिखिएगा इस टॉपिक को। ठीक है, तो यहाँ बच्चा आपका 6 से 12 साल का बच्चा है, इसकी हम बात करेंगे। ये विका-, मानव के विकास की दूसरी अवस्था होती है जिसको बाल्यावस्था कहा जाता है। यही वो स्टेज है, यही वो अवस्था है जिसको जीवन का अनोखा काल कहा गया है। क्या कहा गया है? ये जीवन का एक अनोखा काल है। ठीक है, इसमें बच्चे में बहुत सारे परिवर्तन, चेंजेस दिखाई देते हैं, इसीलिए इसको अनोखा काल कहा गया है।
शैशवावस्था के बाद बालक बाल्यावस्था में प्रवेश करता है। शैशवावस्था के बाद बालक बाल्यावस्था में प्रवेश करता है। मैंने कल भी कहा था, जीरो से पांच वर्ष तक बच्चा शैशवावस्था में रहता है। ये जो पांचवा साल होता है ये शैशवावस्था का एंडिंग ईयर होता है, और जो छठा साल होता है ये बाल्यावस्था का बिगिनिंग ईयर होता है, ये शुरुआती साल होता है, पहला वर्ष होता है बाल्यावस्था का। ठीक है, बालक इसमें प्रवेश कर रहा है छठे साल में। शैशवावस्था में सॉरी शैशव काल में बालक अपने चारों ओर की परिस्थितियों से अपरिचित होता है। जो नवजात शिशु है, जो शैशव काल, जो शैशवावस्था है, उसमें बालक अपने चारों ओर की परिस्थितियों, अपने एटमॉस्फेयर, अपने समाज, हर तरीके से वो अपरिचित रहता है, है ना। उसका शरीर और मत दोनों अविकसित दशा में रहते हैं। यहाँ पे बच्चा जो शैशवावस्था में बच्चा है उसकी बात कर रहे हैं, वो तो अपने एटमॉस्फेयर से अपरिचित है, उसका माइंड भी इतना डेवलप नहीं हुआ होता है, कह सकते हैं अविकसित होता है ना, अविकसित दशा में रहता है वो। बाल्यावस्था में प्रवेश करते करते उसका पर्याप्त विकास हो जाता है। लेकिन देखिए, जब बालक जीरो से पांच साल का होता है तो उसका दिमाग अविकसित रहता है, यानी कि विकसित पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुआ रहता है, इसीलिए वो चीजों से अनजान रहता है, वातावरण से, समाज से, पड़ोसियों से अनजान रहता है बच्चा, है ना। लेकिन जब धीरे धीरे बाल्यावस्था में प्रवेश करने लगता है तो उसका दिमाग डेवलप हो जाता है, शरीर भी डेवलप हो रहा होता है। तो बाल्यावस्था में प्रवेश करते करते उसका पर्याप्त विकास हो जाता है और वह अपने वातावरण से परिचित होने लगता है, अपने एटमॉस्फेयर को जानने पहचानने लगता है, अपने चारों तरफ के वातावरण को समझने लगता है, है ना, वातावरण से परिचित होने लगता है। इस अवस्था में वह जिस वैयक्तिक या सामाजिक व्यवहार को तथा शिक्षा संबंधी बातों को सीखना आरंभ करता है, वह उसके भावी जीवन की आधारशिला होती है। यही वो उम्र है जहां बच्चे को जिस तरीके का हम सिखाएंगे, बच्चा वो सब चीजें सीखता चला जाएगा, उनको अपने जीवन में उतारता चला जाएगा, है ना। यहाँ पे जो भी वो समाज से सीखेगा, घर परिवार से सीखेगा, बड़े बुजुर्गों से सीखेगा, वो उसके भावी जीवन की आधारशिला होती। पूरा फ्यूचर उसका यहीं पर डिपेंड होता है। अगर बच्चे ने यहाँ चोरी चपारी सीख ली तो फिर चोरी चपारी ही करेगा, लोगों से मारपीट ही करेगा, या जिस तरीके का उसका एटमॉस्फेयर मिल जाए उसी तरीके का बालक बन जाएगा। अगर एक सभ्य अच्छा समाज उसको मिल जाता है, घर परिवार का वातावरण बहुत आदर्श होता है, तो बच्चा बहुत अच्छा व्यक्ति बन जाता है। वहीं पर अगर घर में लड़ाई झगड़ा होता है, समाज बहुत गंदा है, अशिक्षित है, तो बालक में उसी तरीके की चीजें डेवलप होने लगती हैं, बालक भी उन चीजों को जीवन में उतारने लगता है और वहीं वही उसका पूरा फ्यूचर डिपेंड हो जाता है कि बालक करेगा क्या। ठीक है, आगे समझते हैं। छह वर्ष से बारह वर्ष के बीच की आयु को बाल्यावस्था माना गया है। ठीक है, आप जानते हैं छह वर्ष से लेकर के बारह वर्ष के बीच की जो आयु होती है इसको बाल्यावस्था माना गया है।
इस अवस्था में बालक के जीवन में स्थायित्व तो आने लगता है। भाई 6 से 12 साल का बच्चा हो रहा है, अब चीज़ें उसके जीवन में स्टोर होने लगती हैं, स्थायित्व तो आने लगता है, चीज़ों को जानने, समझने, पहचानने, लोगों को समझने लगता है, धीरे-धीरे स्थायित्व तो आने लगता है और आगे आने वाले जीवन की वो तैयारी करता है। जैसा कि यहाँ पे हरलॉक के शब्दों में कहा गया है, ये जो स्टेटमेंट होते हैं इनको याद कीजिएगा और आप एग्जाम में जब इनकी डेफिनेशन ऐसे लिखेंगे तो उसका बहुत अच्छा इंपैक्ट पड़ता है। हरलॉक के शब्दों में कहा गया है, उत्तर बाल्यावस्था 6 वर्ष की आयु से लेकर यौनारंभ होने तक 11 और 12 वर्षों के बीच होती है। कहीं कहीं पे आपको 6 से 11 वर्ष मिलेगी ये आयु, कहीं पे 6 से 12 वर्ष मिलेगी, ठीक है। उत्तर बाल्यावस्था यानी कि जो बाद की बाद की जो बाल्यावस्था है, उत्तर बाल्यावस्था 6 वर्ष की आयु से लेकर के यौवनारंभ तक 11 और 12 वर्षों के बीच रहती है। शिक्षा आरंभ करने के लिए यह आयु सबसे अधिक उपयुक्त मानी जाती है कि बच्चा, और वैसे भी बच्चा अब तो 3 साल में एडमिशन हो जाता है, 4 साल में एडमिशन करा दिया जाता है। ये कह रहे हैं कि 6 से 12 वर्ष ये पढ़ाई का बहुत अच्छा प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी इसको कहा गया है कि ये जो आयु होती है बच्चा यहाँ प्रारंभिक विद्यालय की, प्रारंभिक विद्यालय में एडमिशन लेता है, उसकी पढ़ाई शुरू होती है यहाँ से, तो ये उसकी शिक्षा का एक शुरुआती दौर होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आपने इतना समझ लिया, और देखिएगा, समझिएगा, जितना मैं पढ़ा रहा हूं गारंटी इस बात की है कि पूरी क्लास को अगर आप देख लेते हैं तो एग्जाम में इससे बाहर आपसे नहीं पूछेगा। ओके, तो हम इसके बाद जो हमारी क्लास रहेगी वो किशोरावस्था की रहेगी। कल हमने शैशवावस्था पढ़ा, ये बाल्यावस्था, इसके बाद किशोरावस्था, ठीक है। चलिए, इस काल में सामाजिक संबंध स्थापित करने की भावना, सामाजिक संबंध पड़ोसियों से जो है जान पहचान होने लगती है, पड़ोस के बच्चों से जान पहचान होने लगती है, बच्चा स्कूल जाने लगता है, स्कूल में दोस्ती बनाने लगता है, फ्रेंड्स उसके होने लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वो सामाजिक संबंध स्थापित करने की भावना बालक बालिकाओं में प्रबल दिखाई देती है, ठीक है। वे अपना अलग-अलग समूह बना लेते हैं, हम 4 लोग इसमें रहेंगे, तुम 4 लोग उधर अलग रहो, है ना। तो उनका अलग-अलग समूह बन जाता है, बच्चों का ग्रुप हो जाता है। इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को समूह की आयु, गैंग एज भी कहा है। ये गैंग एज हो गया, चुस्ती की आयु हो गया, गंदी आयु हो गया, और ये जो मैंने अभी ऊपर एक बताया है प्रारंभिक विद्यालय की आयु, ठीक है। और ये जो जीवन का अनोखा काल, इनको कहीं पर लिख लीजिए और ये याद रखिए कि ये बाल्यावस्था को ये सब नाम दिए गए हैं, क्योंकि आपको जब टेट देंगे, जब आप सी टेट देंगे, जब आप सुपर टेट देंगे, वहां पे पूछ लेता है कि ये स्टेटमेंट किस आयु को कहा गया है। समूह की आयु, गैंग एज किस आयु को कहते हैं, किस अवस्था को कहते हैं, चुस्ती की आयु किस अवस्था को कहते हैं, गंदी आयु किस अवस्था को कहते हैं, इनको याद रखिएगा, ठीक है।
तो इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को समूह की आयु, क्योंकि यहाँ बच्चा गैंग बनाना शुरू कर देता है, ग्रुप्स बनाना शुरू कर देता है, तुम हमारे ग्रुप में नहीं आ सकते, तुम हमारे दोस्त नहीं बन सकते, तुम उसके साथ रहते हो, तुम आज से उसी के साथ रहो, तुम उसके दोस्त हो, है ना। ये सब चीजें बालक में यहाँ आने लगती हैं। समूह की आयु इसको कहा गया है। कुछ लोगों ने इसे चुस्ती की आयु, स्मार्ट एज भी कहा है। किसको? बाल्यावस्था को। क्यों? क्योंकि इस समय बालक में स्फूर्ति अधिक दिखाई देती है, बालक एकदम चुस्त तंदुरुस्त रहता है, बहुत एक्टिव रहता है, एकदम स्फूर्ति उसके अंदर रहती है, इसीलिए इसको चुस्ती की आयु, स्मार्ट एज भी कहा गया है। ठीक है, क्योंकि इस अवस्था में बालक खेलकूद एवं भाग दौड़ में लगे रहने के कारण, बच्चे का दूसरा काम ही नहीं, खेलकूद भाग दौड़ का थोड़ा बहुत पढ़ाई लिखाई, है ना, तो रहने के कारण वो बच्चा यहाँ पे गंदा भी रहता है, गंदा हो जाता है, लापरवाह होता है, है ना। इसे गंदी आयु भी कहा गया है, डर्टी एज। गंदी आयु किसको कहते हैं? बाल्यावस्था को। चुस्ती की आयु किसको कहा गया है? बाल्यावस्था को। समूह की आयु किसको कहा गया है? बाल्यावस्था को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसकी कुछ प्रमुख, तो ये आपने समझ लिया, ये इसका मैं एक कॉन्सेप्ट आपको समझा रहा था कि बाल्यावस्था आखिर होती क्या है। अब इसका, इसका जो विशेषता है वो सब इसी में इंक्लूड है, ये मान के चलिए। फिर भी हम उनको डीपली समझते हैं। जीवन का अनोखा काल हमारा बाल्यावस्था। अब देखिएगा बाल्यावस्था की कुछ प्रमुख विशेषताएं होती हैं, चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ चाइल्डहुड। समझते हैं। शारीरिक तथा मानसिक विकास में स्थिरता आने लगती है। जो बाल्यावस्था है, जब बच्चा 6 से 12 साल का हो रहा होता है तो यहाँ पे बच्चे में शारीरिक और मानसिक विकास जो है वो धीरे-धीरे स्थिर होने लगता है, स्टेबिलिटी आने लगती है। ठीक है, बाल्यावस्था में शारीरिक तथा मानसिक विकास में स्थिरता आ जाती है। यह स्थिरता बालक की शारीरिक और मानसिक शक्तियों को मजबूती प्रदान करती है। यहाँ पे बच्चे का जिस तरीके से बच्चा पहले शैशवावस्था में एकदम से ग्रो कर रहा था, एकदम से उसका शरीर मतलब बढ़ रहा था, डेवलप कर रहा था, अब उतनी स्पीड से यहाँ बच्चा नहीं बढ़ेगा, उसकी लंबाई चौड़ाई इतनी स्पीड से नहीं बढ़ेगी। अब क्या होगा? अब मजबूती आएगी शरीर में। अब क्या होगा? शरीर में यहाँ पे मजबूती आनी है, दृढ़ता, मजबूती आएगी। बालक की चंचलता खत्म होने लगती है धीरे धीरे, और वो वयस्कों के समान व्यवहार, जब 9-10 साल का बच्चा हो जाता है तो थोड़ा सा वयस्कों के समान व्यवहार करने लगता है, उसके अंदर चंचलता, चपलता, ये सब चीजें धीरे धीरे समाप्त होने लगती हैं। रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा है, तुरंत लिख लीजिए। मिथ्या बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा है? रॉस महोदय ने कहा है। ये ये क्वेश्चन आपसे B.Ed में नहीं, ये क्वेश्चन आपसे सी टेट और टेट में पूछेगा, ठीक है, लेकिन अगर याद रह जाए तो जरूर लिखिएगा B.Ed में। ओके, तो रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का, मिथ्या परिपक्वता यानी झूठी परिपक्वता यहाँ पे रहती है, इतनी ज्यादा मैच्योरिटी बच्चे के अंदर आती नहीं है, झूठी परिपक्वता, झूठी मैच्योरिटी, झूठी मजबूती रहती है उसके अंदर। शारीरिक और मानसिक विकास में स्थिरता आने लगती है, पहली विशेषता। दूसरी विशेषता की बात करेंगे, मानसिक योग्यताओं में वृद्धि होने लगती है, ग्रोथ इन मेंटल एबिलिटीज।
इस समय बालक की मानसिक योग्यताओं में वृद्धि हो रही होती है। जो उसकी मानसिक योग्यता है, बच्चा चीज़ों को सीख रहा होता है, समझ रहा होता है, स्कूल भी जाने लगता है, तो जाहिर सी बात है उसकी जो भी मानसिक योग्यता पहले रही है अब उसमें धीरे धीरे वृद्धि हो रही है, ग्रोथ हो रही है, नॉलेज गेन कर रहा है, स्कूल भी जा रहा है, समाज के लोगों से टच भी हो रहा है। जाहिर सी बात है चीज़ों को जानेगा, समझेगा, पहचानेगा, मानसिक योग्यताओं में वृद्धि स्वाभाविक है। संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, स्मरण शक्ति और विकास, द्रुत गति, द्रुत गति का मतलब होता है बहुत तेज से होता है। स्थायी स्मृति में वृद्धि होती है, उसकी जो स्मृति है, जो उसकी याददाश्त है, वो स्थायी होने लगती है। वस्तुओं के प्रति रुचि और अवधान बढ़ने लगता है। ठीक है, तो मानसिक योग्यताओं में बच्चे की वृद्धि हो रही होती है। जिज्ञासा की प्रबलता रहती है, इंटेंसिटी इन क्यूरियोसिटी, उसकी जो भी जिज्ञासा है उसमें प्रबलता रहती है, हर चीज को जानने का प्रयास करता है, ये क्यों है, ये क्यों है, ये ऐसा कैसे है, क्यूरियोसिटी देखने को मिलती है बच्चे के अंदर। बालक जिन वस्तुओं के संपर्क में आता है उन सबके विषय में जानना चाहता है, है ना। मतलब छोटे बच्चे देखो ना, दिमाग खा जाते हैं, दिमाग का दही कर देते हैं। अगर जब भी आप, चलो अब तो नहीं, जब मैं पहले स्कूल में पढ़ाता था तो छोटे स्कूल में तो बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं बहुत डीपली क्वेश्चंस पूछते हैं, बहुत मतलब हर एक चीज़ को गहराई से जानने समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो उन सब के विषय में जानना चाहता है। इस समय वह यह नहीं पूछता कि ये क्या है, अरे उसको पता है ये क्या है, ये पेन है, ये जो भी चीज़ आपके पास है वो जानता है कि ये क्या है आपके पास, या फिर मतलब जो भी उसको दिखाई दे रही है वो जानता है, वो जानता है कि इस आकाश में तारे हैं, इनको तारे कहते हैं, लेकिन वो ये नहीं पूछेगा क्या है, क्योंकि वो जानता है ये तारे हैं, बल्कि वो ये पूछता है कि आखिर ये तारे क्यों हैं, ये स्टार्स क्यों हैं, ये इतने छोटे-छोटे क्यों हैं, ये रात में कैसे चमक रहे हैं, इनमें लाइट कहाँ से आई, है ना। इन सब चीज़ों को जानने का प्रयास करता है। बालक प्रत्येक वस्तु के बारे में कारण जानने का प्रयास करता है, यानी कि वो यहाँ पे रीजंस को समझने का प्रयास करता है कि आखिर अगर ऐसा है तो है क्यों। ठीक है, चलिए, आत्मनिर्भरता की भावना, फीलिंग ऑफ सेल्फ डिपेंडेंस। इस समय शैशवावस्था की भांति बालक शारीरिक और दैनिक कार्यों के लिए पराश्रित नहीं रहता। शैशवावस्था में तो बालक, मैंने कल कहा था, बालक उसमें असहाय होता है, लेकिन क्योंकि क्योंकि वहाँ हर एक चीज के लिए बालक दूसरे पर डिपेंड रहता है। यहाँ बालक असहाय नहीं है, यहाँ बालक थोड़ा सेल्फ डिपेंडेंट हो रहा है, बालक आत्मनिर्भरता की भावना उसके अंदर जागृत हो रही है। शैशवावस्था की भांति शारीरिक दैनिक कार्यों के लिए पराश्रित नहीं रहता, वो अपने दैनिक क्रियाकलाप खुद कर लेता है। वह अपने व्यक्तिगत कार्य जैसे नहाना हो गया, धोना, कपड़े पहनना, स्कूल जाने की तैयारी, स्कूल टाइम टेबल के अकॉर्डिंग किताबें रखना, अपना बुक, बुक पूरा, अ, बैग तैयार करना अकॉर्डिंग टू द टेब, अ, जो है उसका जो भी टाइम टेबल है उसके हिसाब से वो खुद कर लेता है। पहले पेरेंट्स करते थे, छोटा बच्चा अब वो खुद कर लेता है, इतना वो समझदार हो गया है। सेल्फ डिपेंडेंट की भावना उसके अंदर आ रही है। रचनात्मक कार्यों में वृद्धि होती है, रचनात्मक कार्यों में बड़ी इंटरेस्ट उसको रहता है, है ना। जैसे बालक को रचनात्मक कार्यों में विशेष आनंद मिलता है, बड़ा मजा आता है जो ऐसे रचनात्मक कार्य होते हैं, है ना। कंस्ट्रक्टिव वर्क होता है, जैसे बगीचे में काम करना। बगीचे में काम करने का मतलब है नए नए पौधों पौधे लगाना, है ना, और पानी देना, ये सब चीज़ें उसको बड़ी अच्छी लगती हैं। लकड़ी से खेलना, लकड़ी के कोई खिलौने हैं उनसे खेलना, गुटके हैं एक साइज के गुटके अलग लगाना, फिर उसको एक इमारत बनाना, छत बनाना, बड़े बड़ा मज़ा आता है इस उम्र में, है ना। ये बच्चे छः से बारह, छः से स्टार्ट हो रहे हैं, बारह साल की तरफ बढ़ रहे हैं, ये वो बच्चे हैं। कागज या अन्य किसी वस्तु से कुछ बनाना, या जैसे इनके पास कागज नहीं, कागज की हम लोग पहले क्या करते थे याद करिए, हम लोग नाव बनाते थे, फिर जब बारिश हो रही होती थी उसमें हम नाव बहा देते थे, है ना, स्विम कराते थे उसको, तो कितना मजा आता था। और कागज से हम लोग वो बनाते थे, एक सांप का फन भी बनाया करते थे। तो ये सब चीजें जब छोटे होते हैं तो बच्चे करते हैं। बालिका भी घर में कोई ना कोई कार्य करना चाहती हैं, जैसे सिलाई, बुनाई, कढ़ाई, अच्छे तरीके से तो नहीं कर पाती हैं लेकिन उनको मजा आता है इन सब चीज़ों को करने में, है ना। तो यहाँ बच्चा रचनात्मक कार्यों में रुचि लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। संग्रह प्रवृत्ति का विकास बच्चों के अंदर हो रहा होता है, चीज़ों को कलेक्ट करने, जैसे डेवलपमेंट ऑफ एक्विजिशन इंस्टिंक्ट, रचनात्मक प्रकृति के साथ साथ संग्रह करने की प्रवृत्ति, कलेक्शन की प्रवृत्ति, चीजों को इकट्ठा करने की प्रवृत्ति, चीजों को संभाल कर रखने की प्रवृत्ति बच्चे के अंदर आ जाती है। बालक विशेष रूप से पुराने स्टैंप हो गया, पुरानी गोलियां हो गई, पुराने कंचे, पुराने कंचे क्या मतलब कंचे मिल जाए उनको तो बड़ा संभाल के रखते हैं, पूरा डिब्बे में भर के, है ना। जब टाइम मिलेगा, संडे मिलेगा, खेलेंगे जाके गाँव में। स्टैंप, गोलियां, खिलौने हो गए, ये देखिए कितने खिलौने हैं बच्चों के पास, है ना। और मशीनों के पुर्जे हो गए, और पत्थर के टुकड़े, ये देखिए पत्थर के टुकड़े। और बालिकाएं विशेष रूप से खिलौनों, गुड़िया, बच्ची जो छो, जो मतलब बालिकाएं होती हैं वो किससे, उनके पास डॉल्स बहुत सारी आप पाएंगे, जो छह से बारह साल के बच्चे होंगे, बालिकाएं, उनके पास डॉल्स खूब सारी होंगी और वो उनसे बहुत खेलती हैं। कपड़े के टुकड़े आदि संग्रह, कपड़े के टुकड़े का मतलब वही जो डॉल होती है उनको कपड़े पहनाती हैं, है ना, साड़ी पहनाएंगी, कपड़े पहनाएंगी, सूट पहनाएंगी, छोटी-छोटी जो डॉल्स होती हैं उनको, ये सब बच्चों को करने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे बच्चा जो है उसमें संग्रह प्रवृत्ति का विकास होता है, छोटी-छोटी पुरानी चीज़ों को संभाल करके रखना और इन सब चीज़ों में उसको बड़ा मजा आता है। आगे बढ़ते हैं, और नंबर आपने नोट ही कर लिया होगा, नोट्स अगर अभी तक नहीं लिए तो फटाफट मैसेज करके नोट्स ले लीजिएगा। बाल्यावस्था, हमारे नोट्स आपके लिए रामबाण सिद्ध होंगे। इन नोट्स में आपको ऐसा, जैसा कि आप पढ़ रहे हैं यही नोट्स, सेम यही नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। इसमें इतना दिया गया है कि आपको एक्स्ट्रा ना पढ़ना पड़े, प्लस आपका कुछ छूटे भी नहीं, ठीक।
चलिए, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप, शिक्षा किस तरीके से दी जाती है बाल्यावस्था में, समझते हैं। बाल्यकाल बालक के जीवन की आधारशिला है। यहीं पर कहा ना, यहीं पर फ्यूचर डिपेंड रहता है। बच्चा अगर समाज में अच्छे लोगों के साथ है तो आदर्श बन जाएगा, बुरे लोगों के साथ है चोर डकैत बन जाएगा, मारपीट करेगा। अतः यह आवश्यक है कि बालक के विकास के सभी पक्षों की विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा का स्वरूप निर्धारित किया जाए। शिक्षा और विकास, इनका घनिष्ठ संबंध रहा है, एजुकेशन का और डेवलपमेंट का। एजुकेशन के साथ साथ डेवलपमेंट भी होता है ना, तो अगर अच्छी एजुकेशन मिल रही है, बच्चे का अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है तो बहुत क्लोज हो जाता है, बच्चा अच्छा कर जाता है। बालक की शिक्षा का उत्तरदायित्व माता पिता, शिक्षक और समाज पर है। बालक की शिक्षा का उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी माता पिता की है, वो इसका स्कूल भेजते हैं, बच्चा विद्यालय जाता है, टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी और समाज की भी है। अतः उसकी शिक्षा के स्वरूप को निर्धारित करते समय कुछ बातें हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए। बाल्यावस्था में किस तरीके से शिक्षा देनी चाहिए? नंबर एक तो शारीरिक विकास पर ध्यान दिया जाना चाहिए, ध्यान, ध्यान दिया जाना चाहिए। अगर यही अवस्था है, अगर यहाँ पे बच्चे का शारीरिक विकास बिगड़ गया तो फिर उसका शरीर आगे भी कमजोर ही रहेगा। तो यहाँ पर बच्चे का शारीरिक विकास पर बहुत अच्छा ध्यान दिया जाना चाहिए। कहा गया है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का विकास होता है। अगर बच्चे का शरीर स्वस्थ है तभी उसका मस्तिष्क भी स्वस्थ रहेगा और अच्छे तरीके से काम कर पाएगा, पढ़ाई में मन लग पाएगा उसका, है ना, रचनात्मक कार्य में प्रवृत्त जो है कि मन लगेगा। इस दृष्टि से बालक के शारीरिक विकास पर उचित ध्यान देना बहुत आवश्यक है। उन्हें स्वस्थ रखने के लिए हम पौष्टिक भोजन उनको दें और खेलकूद का अवसर भी बच्चे को दिया जाना चाहिए। इस अवस्था में बच्चे के ऊपर पढ़ाई का बोझ नहीं डालना चाहिए। हाँ, पढ़ने तो जाएगा बच्चा, ठीक है, लेकिन टोटल नहीं अब तुम ये पढ़ो वो पढ़ो, खेलने मत जाओ, नहीं। बच्चे का खेलकूद बहुत जरूरी है, इससे उसका शारीरिक विकास होता है, सामाजिक विकास होता है, कुल मिलाकर के खेलने से बच्चे का सर्वांगीण विकास होता है। खेलकूद का अवसर दिया जाना चाहिए। विद्यालय में शारीरिक क्रियाओं, खेलकूद, व्यायाम का प्रमुख स्थान देना चाहिए। विद्यालय में भी इस बात का ध्यान रखा जाए कि बच्चों को खेलने कूदने का मौका दिया जाए और उस खेल कूद के माध्यम से ही बच्चों को सिखाया जाए। खेल तथा क्रिया द्वारा शिक्षा, वही बात, बाल्यावस्था में बालकों की सहज प्रवृत्तियां खेल और क्रियाशीलता होती है। बच्चा पढ़ने से ज़्यादा खेलने में उसको इंटरेस्ट होता है। खेल और क्रिया द्वारा बालक सरलता, सहजता, उत्साह, प्रसन्नता से नई नई बातों को सीख लेता है। बड़ी सरलता से, बड़ी सहजता से, खूब उत्साह से खुश रह करके चीज़ें, नई नई चीज़ें भी सीख लेता है, खेल भी लेता है, पढ़ाई भी हो गई, खेलना भी हो गया, मनोरंजन भी हो गया। खेल के द्वारा किया जाने वाला कार्य बालक के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक विकास में सहायता देता है। शारीरिक, मानसिक, सामाजिक का मतलब हो गया।
सर्वांगीण विकास में हेल्प करता है। आगे बढ़ते हैं। अतः बालकों की शिक्षा का स्वरूप ऐसा होना चाहिए कि वे स्वाभाविक क्रियाशीलता और खेल द्वारा नवीन ज्ञान का अर्जन कर सकें, प्राप्त कर सकें। ठीक है, भाषा विकास पर बल दिया जाना चाहिए ताकि बच्चे की भाषा अच्छी हो पाए। बालक के भाषा ज्ञान पर आरंभ से ही ध्यान दिया जाना चाहिए। बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट पर शुरुआत से ही ध्यान देने की आवश्यकता रहती है। इसके लिए उनसे उपयुक्त विषयों पर वार्तालाप करें, जैसे कहानियाँ सुनाना, बच्चे से कुछ कहानियाँ सुनना, कोई कविता सुनना, तो बाल पत्रिकाएं पढ़ने के लिए देना चाहिए कि बेटा इसको पढ़ो, है ना। विद्यालय में जो भी वाद विवाद, ग्रुप डिस्कशन होता है, है ना, जो भी स्पीच होती है, कहानी प्रतियोगिता होती है, कविता पाठ होता है, उसमें बच्चे को पार्टिसिपेट करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। रोचक पाठ्यक्रम होना चाहिए बच्चे का। देखिए, बालकों के पाठ्यक्रम में ऐसे विषयों का समावेश करना चाहिए जो बालक की रुचि और आवश्यकता के अनुकूल हो। जिस ऐसा सिलेबस जिसमें बालक पढ़ने में रुचि ले, इंटरेस्ट ले, पढ़ने में आनंद आए, उसको नीरसता ना हो, उबाऊ ना हो, बच्चा उससे जो है, अ, अपने आप को बोर महसूस ना करे। ठीक है, तो ऐसा रुचकर पाठ्यक्रम होना चाहिए। शिक्षण विधि, उचित शिक्षण विधि, एक ही शिक्षण विधि हर तरीके की, अ, सब्जेक्ट में यूज नहीं होती है, अलग-अलग सब्जेक्ट में अलग-अलग टीचिंग मेथड का भी यूज करना चाहिए। बाल्यावस्था में शिक्षण विधि रुचिकर और क्रिया और खेल के सिद्धांत पर आधारित होनी चाहिए। बालक की रुचि के अनुसार शिक्षण विधि में आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन भी करते रहना चाहिए। सामाजिक गुणों का विकास देखिएगा, बाल्यावस्था में परिवार के बाद विशेष रूप से बालक का समाजीकरण विद्यालय में होता है। समा-, विद-, क्योंकि विद्यालय को भी तो समाज का लघु रूप कहा गया है। जो विद्यालय है वह समाज का छोटा रूप है। तो बाल, तो घर परिवार के बाद जो बालक का समाजीकरण होता है, लोगों के साथ कैसे रहना, उठना, बैठना, खाना, है ना, एक दू-, कैसे दोस्त बनाने हैं, कौन लोग बुरे होते हैं जिनसे हमें किनारा करना है, कौन लोग अच्छे होते हैं जिनके टच में रहना है, ये सब चीज़ें भी तो बालक समाज में, अ, विद्यालय में ही सीखता है। क्योंकि विद्यालय में, अ, जो बच्चे होते हैं वो अलग-अलग धर्म, अलग जाति, अलग समूह, धर्म, है ना, अलग-अलग धर्म जाति समूह से आते हैं, तो वहां पे बच्चे का अच्छा समाजीकरण होता है। अतः शिक्षक का कर्तव्य है कि वह कक्षा, विद्यालय और खेल के मैदान में ऐसा वातावरण उपस्थित करे जिससे बालक का स्वस्थ सामाजिक विकास हो सके। विद्यालय में ऐसी क्रियाओं का आयोजन होना चाहिए जिनमें भाग लेकर बालक में अनुशासन, आत्मसंयम, उत्तरदायित्व, आज्ञाकारिता, विनय, सहयोग, सहानुभूति, प्रतिस्पर्धा, इन सभी गुणों का विकास हो पाए। I hope बात आपको समझ आ रही होगी। नैतिक शिक्षा की बात करते हैं। समाज के नैतिक मूल्यों, समाज की मान्यताओं, है ना, और नियमों का ज्ञान देने के लिए नियमित रूप से नैतिक शिक्षा की व्यवस्था भी की जानी चाहिए। हम लोग पढ़ते थे तो उसमें, अ, एक नैतिक शिक्षा की भी किताब लगाई जाती थी। नैतिक शिक्षा इसीलिए लगाई जाती थी कि हम जो है नैतिक जो मूल्य है, मान्यताएं हैं, नियम हैं, वो सब चीज़ें सीख सकें और हम एक आदर्श बालक बन पाएँ, है ना। चलिए अब बाल्यावस्था में शारीरिक विकास को समझते हैं। देखिएगा, फिजिकल डेवलपमेंट ड्यूरिंग चाइल्डहुड में बच्चे का शारीरिक विकास किस तरीके से होता है। प्यारे दोस्तों, आपसे कहना चाहेंगे कि टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। क्यों? क्योंकि कई बार जब ज़्यादा क्लासेज अपलोड होती हैं तो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता है, तो क्लास आपसे मिस हो जाती है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज्वाइन कीजिएगा टेलीग्राम चैनल, क्योंकि सारी क्लासेज हम वहाँ भी शेयर कर देते हैं, तो आपसे कोई भी क्लास छूटेगी नहीं, ठीक है। बाल्यावस्था में शारीरिक विकास देखिए, बाल्यावस्था में प्रथम तीन वर्ष, छः वर्ष से नौ वर्ष तक शारीरिक विकास तेजी से होता है। ध्यान रखिएगा, छः से नौ वर्ष तक जो शारीरिक विकास होता है वो तेजी से होता है, और बाद के तीन वर्ष, नौ वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक यही विकास मजबूती को प्राप्त होता है। यहाँ शरीर मजबूत हो रहा होता है, अब उतनी ज़्यादा ग्रोथ न होकर के मजबूती आनी शुरू हो जाती है। इसे परिपाक काल या फिर कंसोलिडेशन पीरियड कहते हैं। क्या कहते हैं? कंसोलिडेशन पीरियड, ठीक है। चलिए, छः से नौ वर्ष तक विकास तेजी से, नौ से बारह तक विकास धीमी से लेकिन मजबूती आती है, ठीक। बाल्यावस्था में शारीरिक विकास निम्नलिखित प्रकार से होता है। नंबर एक तो भार कैसे बढ़ता है देखिएगा। इस अवस्था में बारह वर्ष के अंत तक भार लगभग अस्सी और पंचानवे पाउंड के बीच होता है। याद रखिएगा, बारह वर्ष के अंत तक जो भार होता है लगभग वो अस्सी और नब्बे, अस्सी और पंचानवे पाउंड के बीच होता है। अक्सर बालिका का भार बालकों से अधिक होता है। यहाँ पे इस उम्र में क्या होता है, बालिका का भार बालकों से अधिक होता है, क्योंकि उनकी जो किशोरावस्था है, उनकी जो प्यूबर्टी है, यौनारंभ है, वो जल्दी आरंभ हो जाता है। क्योंकि जो बालिकाएं होती हैं उनमें किशोरावस्था जल्दी शुरू हो जाती है, यौनारंभ यानी जो प्यूबर्टी है वो जल्दी शुरू हो जाती है, इसलिए यहाँ पे बालिका का भार बालकों से ज़्यादा होता है। आकार की अगर बात करें, साइज की, तो इस अवस्था में लंबाई में वृद्धि धीमी और एक समान गति से होती है। अध्ययनों से ये ज्ञात होता है कि लगभग दो से तीन इंच लंबाई हर साल बढ़ती रहती है। अब बालक की अपेक्षा बालिका की लंबाई लगभग एक इंच अधिक होती है। इसके अतिरिक्त लंबाई पर आनुवंशिकता का प्रभाव पड़ता है। आनुवंशिकता का मतलब यह है, अगर आपके पेरेंट्स खूब लंबे चौड़े बढ़िया अच्छे शरीर वाले हैं तो आपका भी शरीर उसी तरीके का हो जाएगा, ठीक है। और अगर मान लीजिए पेरेंट्स कुछ छोटे कद के हैं तो आपकी भी लंबाई उन्हीं पर डिपेंड करती है, लेकिन कई बार इसका अपोजिट रिजल्ट भी देखने को मिलता है। ओके, जैसे हड्डियों की बात करें, बोन्स की, तो इस अवस्था में प्रथम चार पाँच वर्षों में हड्डियों की वृद्धि होती है। क्या होती है? चार पाँच वर्षों में हड्डियों की वृद्धि होती है और दस से बारह वर्ष की आयु में हड्डियों का दृढ़ीकरण, अस्थिकरण जिसको ऑसिफिकेशन कहते हैं, यानी मजबूती आना शुरू हो जाती है।
लगभग छः वर्ष की आयु से हड्डियों में कड़ापन आने लगता है, हड्डियां मजबूत होने लगती हैं। इसीलिए ना जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर उनके जो है कभी अगर कोई दिक्कत हो जाए, हड्डी वगैरह कोई टूट जाए तो वो जुड़ जाती है, और जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसको पता नहीं लगता कि मतलब ये टूटी हुई हड्डी है या नहीं। और जब बड़े लोग होते हैं, वयस्कावस्था वगैरह आ जाती है, तो उसमें अगर कोई हड्डी टूट जाए तो फिर दिक्कत हो जाती है, है ना। वो हमेशा महसूस करता है कि ये टूटा हुआ है। तो वह जो छोटा बच्चा होता है उसकी कोमल हड्डियां होती हैं, वो जुड़ जाती हैं और उसमें मजबूती भी आ जाती है, पहले जैसे काम करना शुरू कर देती है। बालिका का अस्थिकरण एक वर्ष पहले आरंभ हो जाता है। अस्थिकरण के परिणाम स्वरूप बालक मांसपेशियों पर पूरा नियंत्रण करने लगता है। आगे देखिए उसकी मांसपेशियां किस तरीके से डेवलप करती हैं। बालक की मांसपेशियों का भार आठ वर्ष की आयु तक पहुंचते पहुंचते उसके कुल भार का सत्ताईस परसेंट हो जाता है। जितना भी टोटल भार है उसका सत्ताईस परसेंट मांसपेशियां होती हैं। बालकों, बालिकाओं की मांसपेशियां बालक की अपेक्षा अधिक विकसित होती हैं। बात करते हैं दांत की, टीथ की। छह वर्ष की आयु में दूध के दांत गिरने लगते हैं और बारह या तेरह वर्ष तक सब स्थायी दांत निकल आते हैं, जो अगर एक बार गिर गए दोबारा कभी नहीं आते हैं, और दांतों की संख्या सत्ताईस से अट्ठाईस हो जाती है। दांतों के निकल आने से मुख आकृति में परिवर्तन दिखाई देता है। जब दांत निकल आते हैं सारे, ठीक है, तो जो हमारे मुख की आकृति होती है, जो चेहरा होता है वो थोड़ा सा बदल जाता है, परिवर्तन दिखाई देने लगता है। शैशव काल का भोलापन समाप्त हो जाता है। जो हमारे, जो हमारे चेहरे पर पहले एक भोलापन दिखाई देता था वो समाप्त हो जाता है, एक सुडौल फेस तैयार हो जाता है। सामान्य स्वास्थ्य जनरल हेल्थ देखिएगा, इस अवस्था में बालक खेलकूद और अन्य क्रियाओं में अधिक लगा रहता है। छोटा बच्चा है, बाल्यावस्था में है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा खेलकूद में या जो भी क्रियाएं हैं उनमें लगा रहता है, है ना, इसलिए सामान्य रूप से उसका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। ठीक है, आगे देखिएगा शारीरिक गति पर नियंत्रण कैसे होता है। इस अवस्था में बालक बहुत सक्रिय रहता है, बहुत एक्टिव रहता है, उसके लगभग सब अंगों का विकास हो जाता है, सभी अंगों का। फलस्वरूप वह शारीरिक अवयवों, शारीरिक शक्तियों एवं गति पर नियंत्रण करना जान जाता है। वह अपनी इच्छा के अनुसार सभी काम स्वयं करने लगता है। ठीक है, तो ये हम समझ रहे थे जो बाल्यावस्था है उसके कुछ जो शारीरिक विकास है बाल्य बाल्यावस्था में वो किस तरीके से होता है। इससे पहले हमने जो है ये इसकी विशेषताएं पढ़ी। अब हम बात करेंगे शैशव बाल्यावस्था में मानसिक विकास किस तरीके से होता है। पूरा पेपर यहीं से फंस जाएगा, बाहर से एक भी क्लास देखने की जरूरत नहीं है। बाल्यावस्था में मानसिक मतलब कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाल्यावस्था में मानसिक विकास किस तरीके से होता है इसको समझते हैं। मेंटल डेवलपमेंट ड्यूरिंग चाइल्डहुड देखिएगा, बाल्यावस्था में शारीरिक विकास की भांति मानसिक क्रियाओं और शक्तियों का भी विकास होता है। अभी जो आप शारीरिक विकास पढ़ रहे थे बच्चे में किस तरीके से होता है, हड्डियां, मांसपेशियां, चेहरा, है ना, दांत वगैरह सब पढ़ा आपने। ये शारीरिक विकास की भांति ही मानसिक क्रियाओं और शक्तियों का भी विकास होता है।
मानसिक विकास का तात्पर्य समझने, मानसिक विकास का क्या तात्पर्य है? मानसिक विकास का तात्पर्य है बच्चे के अंदर समझने, स्मरण करने, विचार करने, समस्या समाधान करने, ध्यान लगाने की शक्ति, प्रत्यक्ष ज्ञान यानी परसेप्शन और संकल्पना कॉन्सेप्ट्स, रुचि, जिज्ञासा, निर्णय, चिंतन, इन सब चीज़ों से है मानसिक विकास का तात्पर्य। मानसिक विकास का मतलब है बच्चे के अंदर सोचने समझने की क्षमता आ जाती है, स्मरण करने, चीज़ों को वो याद रख पाता है। कल मुझे किसने क्या कहा था, परसों क्या कहा था, एक दिन वो यहाँ मिला था तो मुझे क्या कह रहा था, वो सब चीज़ें याद रखने लग जाता है, विचार करने लग जाता है क्या चीज़ सही है, क्या गलत है, क्या मेरा अपना है, क्या दूसरे का है। समस्या समाधान, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो बच्चा सॉल्व करने लगता है, ध्यान लगाने की शक्ति उसकी आ जाती है, है ना, मन को एकाग्र कर पाता है धीरे धीरे, मतलब कंसंट्रेट कर पाता है। प्रत्यक्ष ज्ञान, परसेप्शन और संकल्पना, रुचि आ जाती है, जिज्ञासा आ जाती है चीज़ों को, आखिर ऐसा क्यों है, निर्णय ले पाता है वो, चिंतन, इन सब चीज़ों को मानसिक विकास कहते हैं। जन्म के बाद वर्ष आयु, यानी कि जन्म के बाद जो भी धीरे धीरे आयु बढ़ती है, जो क्रॉनिक, जो क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजिकल, क्रोनोलॉजिकल एज होती है, उसके मानसिक आयु भी बढ़ती है, उसके साथ साथ मानसिक आयु भी बढ़ती है। ठीक है, क्रो एंड क्रो के अनुसार कहा गया है जब बालक लगभग छः वर्ष का हो जाता है तब उसकी मानसिक योग्यताओं का लगभग पूर्ण विकास हो जाता है, ऐसा क्रो एंड क्रो कहते हैं। अब मानसिक विकास छठे वर्ष में कैसे होता है, एक एक वर्ष को पढ़ते चलेंगे। देखिएगा, बालक सरल प्रश्नों में उत्तर दे सकता है। अगर आप बच्चे से कुछ आसान से क्वेश्चंस करते हैं तो डेफिनेटली बच्चा उत्तर देगा। बिना रुके पंद्रह तक वो गिनती सुना देता है छठे साल में। और अब, अब, अब तो जो ऐसे बच्चे जो है कि इतने एडवांस हो गए हैं कि पूरा सौ तक याद हो जाती हैं। समाचार पत्र पत्रिकाओं में बिना चित्रों के नाम बता सकता है, बने चित्रों के नाम, जो भी चित्र बने होते हैं उनके वो नाम बता सकता है। सातवें वर्ष में जब बच्चा पहुंचता है तो छोटी मोटी घटनाओं का वर्णन कर सकता है, विभिन्न पहलुओं में समानता और अंतर बता सकता है, संयुक्त और जटिल वाक्यों का प्रयोग कर सकता है, पांच से छह अंकों की संख्या को भी वो दोहरा सकता है। जब बच्चा धीरे धीरे आठ साल में हो रहा होता है तो सत्रह या अठारह शब्दों के वाक्यों को दोहराना, छोटी कहानियां, कविताओं को याद करके सुनाना, कहानी से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देने की योग्यता बच्चे के अंदर आ जाती है कि इस कहानी में ये हुआ था तो ऐसा क्यों हुआ था। ठीक है, बच्चे धीरे धीरे यहाँ पे उसके अंदर ये सब क्षमताएं आने लगती हैं। जब बच्चा नौ साल का हो रहा होता है, नौ साल का बालक समय, दिन, तारीख, वर्ष आदि बताने लगता है कि आज कौन सी दिन है, कौन सी तारीख है, कौन सा वर्ष है, कौन सा समय चल रहा है, कितना बज गया है, रुपए पैसे वो गिन लेता है। जब बच्चा दस साल का हो रहा होता है तो तीन से चार मिनट में साठ से सत्तर शब्द वो कह सकता है। दैनिक जीवन की नियमित दिनचर्या का ज्ञान भली भांति उसे हो जाता है कि मुझे रोज क्या करना है, है ना, क्या मेरा टाइम टेबल स्कूल के अकॉर्डिंग है, अपने व्यक्तिगत कार्य भी वो खुद कर लेता है। जब बच्चा ग्यारहवें साल में पहुंच रहा होता है तो इस आयु में आने तक बालक में तर्क, जिज्ञासा, निरीक्षण शक्ति का विकास हो जाता है। वह प्रत्यक्ष ज्ञान और निरीक्षण द्वारा वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करता है। भिन्न भिन्न वस्तुओं में तुलना करना और कठिन शब्दों की व्याख्या करना बालक सीख जाता है। आगे देखिएगा, जब बच्चा बारहवीं साल में पहुंच रहा होता है, नंबर हमारा नोट करना ना भूलें अगर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से और कानपुर यूनिवर्सिटी से देख रहे हैं तो छियानवे अट्ठाईस अठारह छब्बीस उनचास, आप इस नंबर पर मैसेज करके नोट्स जरूर ले लीजिएगा। चारों पेपर के कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं जिनकी फीस थ्री हंड्रेड होती है। इस आयु में जो बारहवां वर्ष है, इस आयु में वह विभिन्न परिस्थितियों की वास्तविकता को जानने का प्रयास करता है। अलग-अलग जो भी परिस्थितियां हैं उनकी वास्तविकता क्या है, जो भी कंडीशन है उसकी रियलिटी क्या है, उसको जानने का वो प्रयास करता है, क्योंकि उसमें तर्क और समस्या समाधान करने की शक्ति का विकास हो जाता है। वो तर्क कर सकता है, थोड़ी बहुत समस्या हल कर सकता है। विवेक में वृद्धि होने के कारण दूसरे बालकों को वो सलाह देता है, क्योंकि अब उसके विवेक में वृद्धि हो गई है तो, अ, विवेक में बुद्धि है, उसके कारण वो दूसरे बालकों को सलाह भी दे सकता है। विभिन्न आयु में बालकों के उपयुक्त गुण दिखाई देते हैं जो कि मानसिक विकास से संबंधित होते हैं। तो बस इससे बाहर आपसे एग्जाम में कुछ नहीं पूछेगा। हमने बाल्य, बाल्यावस्था में मानसिक विकास पढ़ा, अगर आप क्लास दोबारा देख लेंगे तो बहुत हेल्पफुल रहेगा, आपको सब याद हो जाएगा। बालक, हमने बाल्यावस्था में शारीरिक विकास पढ़ा, हमने मानसिक विकास पढ़ा, हमने बालक की, अ, जो प्रमुख विशेषताएं होती हैं, बालक में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है इसको समझा, हमने बालक में बालक की जो प्रमुख विशेषताएं होती हैं उसको समझ, अ, समझा, और हमने बालक को किस, अ, कितने सारे यहाँ पे स्टेटमेंट आपको याद करने हैं। देखिए, समूह की आयु कहते हैं, चुस्ती की आयु, गंदी आयु, स्मार्ट एज, है ना, और जो है कि इसको अनोखा काल भी कहा गया है, इसके अवधारणा कॉन्सेप्ट को भी समझा। I hope class आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है प्लीज़ एक लाइक एक कमेंट जरूर कीजिएगा, और Telegram channel link, Instagram link सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। दूसरी क्लास में हम लोग किशोरावस्था को डिस्कस करेंगे।